तो hi friends, welcome back to Ak online point. आपके बिहार में ग्रामीण डाक विभाग ने सीधी भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया है फील्ड ऑफिसर के लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, सीधी भर्ती निकाली जा रही है। इसके लिए आपसे कोई एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, इंटरव्यू के माध्यम से आप लोगों का चयन किया जाएगा, ठीक है। और इंटरव्यू की डेट अट्ठाईस नौ दो हज़ार इक्कीस को रखी गई है। तो वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या लगने वाले हैं, यानी क्वालिफिकेशन क्या है और आपको इंटरव्यू देने कहाँ पर जाना है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में नोटिफिकेशन के जरिए दी जाएगी। आप वीडियो के अंत तक बनी रहिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, भारतीय डाक विभाग कार्यालय डाक अधीक्षक समस्तीपुर प्रमंडल समस्तीपुर कोड नंबर इतना के तरफ से यहाँ पर वॉकिंग इंटरव्यू रखा गया है। देख पा रहे हैं, अधीक्षक डाकघर समस्तीपुर प्रमंडल द्वारा साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू के माध्यम से डाक जीवन बीमा एवं ग्रामीण डाक जीवन बीमा के व्यवसाय करने हेतु फील्ड ऑफिसर नियुक्ति किए जाने हैं। इच्छुक आवेदक जो कमीशन आधारित फील्ड ऑफिसर का कार्य करना चाहते हैं, ये बात आप यहाँ पर याद रखिएगा, कमीशन आधारित फील्ड ऑफिसर का जो कार्य करने की इच्छा रखते हैं और निम्न योग्यता रखते हैं, जो योग्यता यहाँ पर मांगी जा रही है, वह दिनांक 28 नौ 2021 को इंटरव्यू हेतु कार्यालय अधीक्षक डाकघर समस्तीपुर में 11 बजे अपने बायोडाटा, उम्र व शिक्षा संबंधित दस्तावेज एवं अनुभव प्रमाण पत्र यदि कोई हो, यानी आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो, अगर नहीं भी है तब भी जा सकते हैं, साथ लेकर उपस्थित हो सकते हैं, ठीक है। आपका इंटरव्यू कब लिया जाएगा? अट्ठाईस नौ दो हज़ार इक्कीस को, कितने बजे? 11 बजे। और कहाँ पे? तो साक्षरता हेतु कार्यालय अधीक्षक डाकघर समस्तीपुर में, ठीक है। बायोडाटा के साथ आपको जाना है। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो फील्ड ऑफिसर के लिए योग्यता नंबर एक यहाँ पर दिया गया है कि आवेदक की श्रेणी कोई भी केंद्रीय राज्य सरकार से क्या है कि सेवानिवृत्त कर्मचारी अधिकारी वर्ग ए एवं बी सहित जिनके विरुद्ध कोई कार्यालय अनुशासनिक जांच लंबित नहीं हो, और दूसरी यहाँ पर आपकी आयु पैंसठ वर्ष तक हो, यानी कि पैंसठ वर्ष से कम तक। और डायरेक्ट एजेंट की भर्ती चालू है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इच्छुक उम्मीदवार अधीक्षक डाकघर कार्यालय समस्तीपुर में संपर्क करें। और अधिक जानकारी के लिए सहायक डाक अधीक्षक समस्तीपुर और दिया गया है यहाँ पर मोबाइल नंबर, ठीक है, विकास अधिकारी का। और समस्तीपुर एक और नंबर यहाँ पर दिया गया है। दो मोबाइल नंबर्स दिए गए हैं जिन पर आप कांटेक्ट करके डिटेल निकाल सकते हैं। एक और मोबाइल नंबर यहाँ पर दिया गया है, तीन मोबाइल नंबर्स दिए गए हैं, ठीक है। तो सारी डिटेल यहाँ पर दी गई है। और ये नोटिफिकेशन आप हमारे Telegram चैनल से साथ में फेसबुक पेज से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये सेवानिवृत्त के लिए है, फ्रेशर कैंडिडेट इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं, यानी कि इंटरव्यू नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो जानकारी कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। और हाँ फ्रेंड्स, ये फ्रेशर के लिए नहीं थी, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।